हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel S K jobs Gyan में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं नगरपालिका सेवा आयोग के द्वारा वेरियस पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं। तो दोस्तों इसके लिए जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो टेंथ प्लस टू डिग्री और डिप्लोमा वाले इसे अप्लाई कर सकते हैं। और इसका जो अप्लाई मोड है वो ऑनलाइन है और ये ऑल इंडिया जॉब है। तो दोस्तों ऑल इंडिया से आप कहीं से भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें जो आपकी वैकेंसीज रहेगी वो असिस्टेंट इंजीनियर सिविल की है, सब असिस्टेंट इंजीनियर सिविल की है, सर्वायर की है और ड्राफ्टमैन की है और वर्क असिस्टेंट की इसमें आपको जॉब्स दी गई है। तो दोस्तों आगे हम वीडियो में बात करेंगे कि इसमें आपको टोटल कितनी वैकेंसीज दी गई हैं और आप इसे कैसे अप्लाई कर सकते हैं और इसके लिए आपको क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है। तो दोस्तों इन सभी पॉइंट्स के बारे में हम आगे वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक जरूर देखें ताकि आपको इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो आइए दोस्तों अब हम आपको इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर लेकर चलते हैं और वहां से आपको बताते हैं कि उसमें आपको क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज दिए गए हैं। तो दोस्तों ये इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि West Bengal Municipal Service Commission के द्वारा निकाली गई है। तो दोस्तों इसका जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है वो जीरो एक दो हज़ार इक्कीस है। इसमें आपको requirement examination twenty twenty one for different category of posts under Birsingha development authority के द्वारा ये वैकेंसीज निकाली गई हैं। तो दोस्तों इसमें आपको ऑनलाइन एप्लीकेशंस इनवाइट किए गए हैं। इनके आगे इसमें आपको वेबसाइट दी गई है जहां से आप इसे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें जो आपकी जो सबसे पहली वैकेंसी है वो असिस्टेंट इंजीनियर सिविल की है। इसमें आपको नंबर ऑफ वैकेंसीज एक दी गई है और ये जनरल कैटेगरी वालों के लिए है। जो आपका स्केल ऑफ पे रहेगा वो लेवल सिक्सटीन के अनुसार आपको दिया जाएगा। और दोस्तों इसमें जो आपकी एज लिमिट है वो अठारह से छत्तीस साल तक दी गई है। तो दोस्तों अब बात करें इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो इसमें आपको बैचलर डिग्री होनी चाहिए आपकी सिविल इंजीनियरिंग में फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट से। तो दोस्तों इसके बाद जो इसमें नेक्स्ट है वो सब असिस्टेंट इंजीनियर सिविल की है। इसमें आपको टोटल नंबर ऑफ पोस्ट्स एक दी गई है और ये जनरल कैटेगरी के लिए है। जो आपका इसमें पे स्केल रहेगा वो आपका लेवल ट्वेल्व के अनुसार आपको दिया जाएगा और इसमें आपकी जो एज लिमिट है वो अठारह से छत्तीस साल तक दी गई है। तो दोस्तों इसमें जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसके लिए आपको डिप्लोमा होना चाहिए आपका सिविल इंजीनियरिंग में फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशन से। तो दोस्तों इसके बाद जो इसमें नेक्स्ट है वो है सर्वायर की। तो दोस्तों इसमें आपको नंबर ऑफ वैकेंसीज एक दी गई है, जनरल कैटेगरी के लिए है और जो आपका पे स्केल रहेगा वो आपका लेवल नाइन के हिसाब से दिया जाएगा और आपकी इसमें एज लिमिट अठारह से उनतालीस वर्ष तक दी गई है। तो दोस्तों इसमें जो आपकी मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसमें आपकी हायर सेकेंडरी और इसके साथ आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए सर्वे का और डिप्लोमा इन सर्वे और diploma in civil engineering from a recognised से। तो दोस्तों इसके बाद जो इसमें नेक्स्ट है वो है ड्राफ्ट्स मैन की। इसमें आपको टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज एक दी गई है, जनरल कैटेगरी के लिए है और आपका पे स्केल लेवल नाइन के हिसाब से दिया जाएगा। और इसमें आपको जो एज लिमिट है वो अट्ठारह से उनतालीस वर्ष तक दी गई है। और इसमें आपको जो मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो हायर सेकेंडरी और its equivalent with diploma in architecture का होना चाहिए और आपको civil draftsmanship from a institution recognised by the A I C T E से होना चाहिए। तो दोस्तों इसके बाद जो इसमें नेक्स्ट है वो वर्क असिस्टेंट की है। नंबर ऑफ वैकेंसीज एक है, जनरल कैटेगरी के लिए है और इसमें जो आपका पे स्केल रहेगा वो लेवल सिक्स के अनुसार दिया जाएगा और इसमें आपकी एज लिमिट अठारह से चालीस वर्ष तक दी गई है। तो दोस्तों इसके बाद इसमें जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसमें आपका माध्यमिक और its equivalent with knowledge of computer applications and ability of typing on computer twenty word per minute in English की होनी चाहिए। तो दोस्तों इसमें जो लास्ट है वो आपको लो डिवीज़न क्लर्क की दी गई है। इसमें आपको दो वैकेंसीज दी गई हैं, इसमें जनरल के लिए एक है और एस सी के लिए भी एक वैकेंसी दी गई है। और इसमें आपको जो पे स्केल है वो लेवल सिक्स के अनुसार दिया जाएगा। एज लिमिट आपकी अठारह से चालीस वर्ष तक दी गई है। तो दोस्तों इसमें जो आपकी मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो आपका माध्यमिक और its equivalent with certificate course on computer applications का होना चाहिए। तो दोस्तों इसमें जो आपकी एज लिमिट है वो आपकी जो काउंट होगी वो एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक काउंट होगी। इसके बाद इसमें आपको uploading of document and certificate के बारे में बताया गया है। तो दोस्तों इसके बाद इसका जो आपका method of requirement and syllabus है वो आपका इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो दोस्तों बात करें इसकी एप्लीकेशन फ़ीस की, तो इसमें जनरल और ओ बी सी के लिए डेढ़ सौ रुपये फ़ीस दी गई है, प्लस प्रोसेसिंग चार्जेस पचास रुपये दिए गए हैं और प्लस इसमें twenty rupees towards bank charges for bank चालान के जरिए अगर करोगे तो इसमें बीस रुपये आपको उसके भी देने पड़ेंगे। तो दोस्तों इसके बाद जो आपका एस सी एस टी और फिजिकल हैंडीकैप्ड कैंडिडेट हैं उनके लिए आपको पचास रुपये प्लस आपको बीस रुपये बैंक चार्जेस देने पड़ेंगे। दोस्तों अब बात करते हैं इसकी लास्ट डेट की, तो इसकी जो लास्ट डेट है वो आपकी दस दो दो हज़ार इक्कीस दी गई है फ़ीस डिपॉजिट की। और दोस्तों इसमें जो आपकी फ़ीस है बाय बैंक के ज़रिए तो आप वो ग्यारह दो दो हज़ार इक्कीस तक इसे जमा करवा सकते हैं। और जो आपकी लास्ट डेट है सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन की वो आपकी इसमें बारह दो दो हज़ार इक्कीस दी गई है। तो दोस्तों बाकी की जानकारी आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर ले सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई क्वेरी है तो आप हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर हमसे इसके बारे में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल Sk jobs Gyan को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को दबाएं। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।